दोस्तों गुड मॉर्निंग। दोस्तों, हम लोग कहते हैं कि हमको क्या मतलब पड़ोस में क्या हो रहा है। अरे पड़ोस की बात है ना, हम उनको तो नहीं कह सकते ना कि ऐसा करो वैसा करो, हम तो अपनों को ही कह सकते हैं। इसलिए हम लोग है ना अपने लोगों को कहते रहते हैं, टोकते रहते हैं, समझाते रहते हैं, पर वो समझते हैं नहीं समझते ना। हाँ, और कहते हैं देखो मैं अपना समझ के तुम्हें बता रहा हूँ, मेरी बात का बुरा मत मानना। और जब आप कहते हैं बुरा मत मानना, इसका मतलब कोई ऐसी बात आप कहने वाले हैं जो बात बुरी लग सकती है, इसलिए हम कहते हैं अपना समझ के कह रहा हूँ। तो मैंने देखा है, मेरा 24 सालों का ये निचोड़ है, जब मैं इस बिज़नेस में आया, मुझे सुमित जी समझाते थे, सुधा जी भी, कि किसी को कुछ मत कहो, टोको मत। टोकने वाला दुनिया में सबसे बड़ा दुश्मन बन जाता है। कितनी अच्छी बात कहो आप, कितनी अच्छी बात कहो समझाने की, पर उसको वही करना है जो उसे करना है। इसलिए हम समझाने के चक्कर में अपने रिश्ते को खो देते हैं, अपनी राय देने लगते हैं, राय बहादुर बन जाते हैं, गाइड बन जाते हैं। ऐसा होता है ना बार बार। आपके बच्चे नहीं आपकी सुनते, नहीं सुनेंगे, आपकी पत्नी भी नहीं सुनेगी। पत्नी ने आज तक किसी हस्बैंड की सुनी है क्या? ये कटु सत्य है। अगर कोई सुनता है तो बहुत अच्छी बात है, कोई नहीं सुनता है। पत्नी हस्बैंड की नहीं सुनेगी। Third party approach. तो हम कभी-कभी अपने ग्रुप में लोगों को समझाते हैं, टोकते हैं, आप ऐसा कर लो। तो सुमित जी हमेशा कहते हैं कि जब तक सामने वाला आपसे कोई राय ना मांगे या आपसे कोई सलाह ना मांगे, कुछ पूछे ना, तब तक मत समझाओ। काउंसलिंग का मतलब यही है कि जब सामने वाला आपके साथ काउंसलिंग करने आए तो आप उसको काउंसलिंग करें, ओके। लेकिन बहुत सारे लोग बुला बुला के काउंसलिंग करते हैं, हम भी करते थे शुरू शुरू में, हमें पता नहीं था। आज बहुत दिल की बात आपको बता रहा हूँ। जिस तरह आप पड़ोसी को पड़ोसी ही समझते हैं और उससे आप कुछ नहीं कहते, उसकी बातें भी बर्दाश्त कर लेते हैं, है ना, उसे समझाते नहीं हैं, उसका आपका, उससे आपका कोई कंसर्न नहीं होता कि ये अगर मैं बताऊं ये नहीं किया तो। उसी तरह अपने बच्चों को जिनको आप समझाना चाहते हैं, समझाते रहते हैं, एक टिप ले लो, उनको पड़ोसी ही समझो।
उनको मत समझाओ। आज के समय में बच्चे हों चाहे या कोई भी हो, वो आपकी सीख लेना नहीं चाहता। वो अपनी गलतियाँ करेगा, वो खुद गलतियाँ करके सीखेंगे। पर आप किसी को समझाने जाओगे, उसके हित, हित की बात करोगे, नहीं समझेगा। ये दुनिया आपको, आपकी बातों को उस समय तो हाँ हाँ कह देगी, लेकिन बाद में दस जगह बोलेगी आपको। तो बहुत बार ऐसा होता है। मैं भी टोकता रहता था घर में, ऐसा करो, वैसा करो, वैसा करो। मैंने किताब पढ़ी, किताबों को बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें, how to win friends influence people में भी है, बहुत सारी किताबों में पढ़ा कि आप उनको मत समझाओ। तो मैं ये कहना चाहूँगा, आपके घर में भी आप किसी को राय मत दो, आदर्श मत बनो, वो सीखेंगे अपने आप, गलतियाँ करेंगे। शुरू में सुधा जी भी बोलती थी और सुमित जी भी कहते थे, पंकज उनको अगर वो ख़त्म हो जाएं, हो जाने दो, वो छोड़ दें बिजनेस, छोड़ने दो, लेकिन आप उनको कुछ मत बोलो, कुछ मत बोलो, थोड़ा ढील देना चाहिए। हमने शुरू शुरू में लोगों को टोक टोक कर, टोक टोक कर बहुत ज़्यादा बिजनेस ख़राब कर लिया है। तो बहुत ही पते की बात है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसलिए आप, ये मेरा बेटे जैसा है, ये तो मेरा बेटा है, ये तो मेरा, मेरी बेटी है, कोई नहीं सुनेगा आपकी बात। उनको वही करना है जो उन्हें करना है, उनको मत राय दीजिए, है ना। और देखिए मैं तुम्हें ऐसा कह रहा हूँ, वैसे कह रहा हूँ, घुमा फिरा के कह रहा हूँ, नहीं सुनेंगे लोग आपकी, इसलिए उनको राय देना बंद कर दीजिए। आपके बच्चे लगता है मेरा बेटा है तो मैं ऐसे कह सकता हूँ, मैं भी सोचता था। दोस्तों, कहीं पढ़ा था कि लिखा था कि बेटा आपसे पैदा हुआ है, आपकी कोख से पैदा हुआ है, लेकिन आपका अधिकार नहीं है उसके ऊपर। अधिकार उसके अंदर परमात्मा बैठा है, उसके अंदर कोई शक्ति बैठी है जो उसको गाइड करेगी। हाँ, शुरू शुरू में बच्चे होते हैं छोटे, तो बच्चों को आप बताते हैं, परवरिश करते हैं, ठीक है, पर जैसे ही बच्चे बड़े हो जाते हैं, है ना, आप उन्हें गाइड कर सकते हैं, उनके अच्छे दोस्त बनने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन अगर वो आपकी नहीं सुने, बच्चे बड़े हो गए हैं, तो आप उनको मत समझाओ, मत समझाओ, मत समझाओ। आपकी इज्जत नहीं होगी, आपको लोग प्यार नहीं करेंगे, आपकी रिस्पेक्ट नहीं होगी, लोग आपको आदर की निगाह से नहीं देखेंगे। ये कटु सत्य है। मैंने बहुत सीखा इस चीज़ से। दुनिया में सबसे बुरी चीज़ है किसी को टोकना। जब मुझे टोकती थी अमिता जी, मुझे बहुत बुरा लगता था, है ना, बहुत ही बुरा लगता था। दुनिया की सुन लेंगे, आदमी जो है ना बाहर सुन लेगा किसी की, गालियां खा के आ जाएगा, उनकी सुन लेगा, पर घर में पत्नी की नहीं सुनेगा, पत्नी हस्बैंड की नहीं सुनेगी, बच्चे आज की डेट में बिल्कुल नहीं सुनेंगे। अगर सुनते हैं आपके बच्चे तो आप तो आरती उतारो फिर उनकी। बहुत अच्छे कर्म किए हैं आपने जो आपके बच्चे सुनते हैं, है ना? आज हमारे बच्चे भी हैं, हमारी बातों को जो सुनते हैं, अच्छी बातें सुनते हैं, नहीं सुनते हमें बुरा नहीं लगता। मत सुनो, जब कल को अकल आएगी, बड़े होंगे, तब उनको समझ में आएगा। तभी तो बोलते हैं, मेरे पापा कहते थे, आज सब बोलते हैं, जितने बूढ़े हैं, आप सबसे आप बात करो। वो बोलेंगे, मेरी माँ कहती थी, मेरे दादा कहते थे, मेरे पापा कहते थे, मेरे ताऊ कहते थे, मेरे अंकल कहते थे। उस समय नहीं सुनी किसी ने उनकी, आज उन्हें याद करते हैं। बचपन में हमारे माँ बाप हमको मारते थे, डंडे से मारते थे, बहुत बहुत बुरी तरह पीटते थे, है ना, हमें दुश्मन लगते थे, है ना। फिर हमने सोचा कि नहीं, हम अपने बच्चों को ऐसा व्यवहार नहीं करेंगे। तो दोस्तों, बच्चों को पालना, बच्चों के साथ परवरिश करना, उनके दोस्त बनना और उनके कैसे सलाहकार बनना है, ये एक आर्ट है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, जो भी बात कह रहा हूँ मैं अपने एक्सपीरियंस से, अपने मेंटोर ने जो सिखाया है और किताबों से जो पढ़ा है वो बता रहा हूँ। अपने घर वालों को पड़ोसी की तरह ही ट्रीट करो, ओके। तभी तो कहा है हमारे बिजनेस में कि पत्नी को भी डाउनलाइन समझो, पति को डाउनलाइन समझो। हम लोग पति को, पत्नी को, बच्चों को टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं और उनको कहते रहते हैं देखो, और सोचते हैं कि ये तो मानना ही चाहिए मेरी बात, ये नहीं मानेगा तो क्या मैं तो इसके बाद भले की कह रहा हूँ। कितने भले की कह लो, वो नहीं सुनेंगे, नहीं सुनेंगे, नहीं सुनेंगे। इसलिए टोको मत, मत टोको, मत टोको किसी को, मत टोको, है ना। जब तक कि सामने वाला आपसे कुछ पूछे उतना जवाब दो, आगे बढ़ जाओ। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, है ना। तो मुझे लगता होगा, मुझे लगता है कि शायद मैंने आपके साथ में एक अच्छी चीज़ शेयर की है। इस वीडियो को अगर अच्छी लगती है, अगर अंडरलाइन आपको ये बातें अच्छी लगती हैं, लोगों के साथ शेयर कीजिए। ये छोटी-छोटी बातें, मैं आपसे बहुत बड़ी-बड़ी बातें नहीं करूँगा। बड़ी-बड़ी बातें तो सब सीख चुके हैं आप। हर सेमिनार में, वेबिनार में आपकी अपलाइन सिखाती है, पर जो आपकी अपलाइन शायद नहीं सिखाती, मैं आपको वो छोटी-छोटी बातें सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, बताने की कोशिश कर रहा हूँ, सिखा भी नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ, क्योंकि इसकी बहुत ज़रूरत है। घर टूटते देखे हैं, घरों में क्लेश देखा है, लड़ाई झगड़े देखे हैं, कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ते देखे हैं घरों में, ये सब चीज़ें होती हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि जीवन में सुख शांति हो, अपनी राय मत दीजिए। लोगों के बारे में अजम्पशन मत कीजिए, है ना, और अंदाजे मत लगाइए, और उनको पूछिए कि अगर मेरी ज़रूरत हो तो मुझे बता देना, नहीं ज़रूरत है नहीं पूछेंगे आपसे। उनको फेल हो जाने दीजिए, उनको अपनी करने दीजिए मनमानी, है ना। वो गड्ढे में गिरते हैं, गड्ढे में गिरने दीजिए, लेकिन उनको राय मत दीजिए। एक्सपेक्ट करेंगे वो मिलेगा नहीं, बहुत दुख होगा फिर आपको। इसलिए लोग आपको चाहते हैं, लोग आपके दीवाने हों, आपको प्यार करें, बहुत पसंद करें आपको, तो आप उनको टोको मत, वो जो करने करने दीजिए। जब पूछें तो ज़रूर अपनी सलाह दे दीजिए। मानते हैं ठीक नहीं, नहीं मानते तो ठीक है। अगर ग्रुप में भी चाहते हैं तो ग्रुप में मत बताओ ये कर लो, अभी ये कर लो, अभी ऐसा कर लो, तुम ये नहीं कर रहे तो वो नहीं कर रहे, कोई बात नहीं। कांति जी ने कहा था, किसी ने उनसे पूछा था कि मेरी टीम में ऐसे लोग हैं जो लोग एसओपी नहीं करते, जो लोग मीटिंग में नहीं आते, किताब नहीं पढ़ते, सौ पीवी नहीं करते, क्या करना चाहिए उनके साथ? उन्होंने बड़ा अच्छा अच्छी बात बोली थी हंस के। मैं बताऊं, ऐसे लोगों को स्पॉन्सर करो जो लोग किताब पढ़ते हों, ऐसे लोगों को स्पॉन्सर करो जो लोग मीटिंग में आते हों, ऐसे लोगों को स्पॉन्सर करो जिनको किताब पढ़ना अच्छी लगती है। इनका कहने का मतलब क्या है कि अगर कोई आपनी आपकी बात नहीं मानता, आगे बढ़ जाओ और उन्हें करने दो, कोई ना कोई होगा जो आपकी बात मानेगा। इसलिए ग्रुप को, टीम को अगर इकट्ठा रखना है तो उनको कुछ मत कहो। हमने तो सुमित जी से इतनी बड़ी बात सीखी है और अमल कर रहे हैं, आज पछतावा भी हो रहा है, बहुत लोगों को ख़राब कर दिया है कि मत टोको किसी को, मत टोको, बिल्कुल मत टोको किसी को भी, करने दो, जो करता है करने दो, समझेगा तो अच्छी बात है। हाँ, उसके लिए आप प्रेयर कर सकते हैं, प्रार्थना कर सकते हैं मेडिटेशन में आप। एक बार ताने जी ने कहा था, लोगों को उस रूप में देखना शुरू करो जिस रूप में वो हैं। सुधा जी ने हमें उस रूप में देखना शुरू किया कि पंकज बहुत अच्छा है, अभी शराब नहीं पीता है, अब ये ऐसा नहीं हो गया, अब ये ऐसा हो गया, अब ऐसा हो गया है। तो विजुलाइज किया, पावर ऑफ विजुलाइजेशन बहुत ज़बरदस्त पॉइंट है। ओके, तो जैसा चाहते हैं आप अपनी टीम में, अपने घर में, अपने बच्चे आपके वैसे हों, आपकी वाइफ आपके साथ व्यवहार करो। तो हमने तो भाई गांठ बांध ली, अब नहीं टोकते हम किसी को भी, ना ही टोकेंगे, मर जाएंगे पर टोकेंगे नहीं, समझे? तो इस वीडियो को शेयर करो। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे पेज इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं कर रहे हैं तो कर लीजिए। आपको ऐसी ऐसी वीडियो मिलेंगी, ऐसी ऐसी टॉक मिलेगी जो शायद कोई आपसे नहीं करेगा। ये बातें, ये मेरे दिल की बातें हैं, दिल की आवाज़ है जो मैं दुनिया तक पहुंचाना चाहता हूँ। ओके, मैं तो करता रहूँगा ये काम। ओके, अच्छा लगा, मैं दुआ करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आई। ईश्वर आपको इतनी बुद्धि दे कि आप लोगों के साथ में अच्छा व्यवहार करें और आप जीवन में खूब आगे बढ़ें, आपकी सारी मुरादें पूरी हों। All the best, go crown, thank you.